ओम शांति। आज 22 दिसंबर 2022 है। सर्वंश त्यागी किसको कहा जाता है और सर्वंश त्यागी आत्माओं की निशानी क्या है, इस बात को हम आज के Slogan के द्वारा जानेंगे। सुनते हैं आज का Slogan. पुराने स्वभाव संस्कार के वंश का भी त्याग करने वाले ही सर्वंश त्यागी है। दुनिया में त्याग का बहुत बड़ा महत्व है, क्योंकि त्याग से ही भाग्य का निर्माण होता है और त्याग अपने आप में ही एक बहुत बड़ी शक्ति भी है। अर्थात त्याग करने के लिए आत्मिक बल की आवश्यकता होती है, मन की शक्ति की आवश्यकता होती है। इसलिए बहुत कम लोग इस त्याग के मार्ग पर चल पाते हैं। त्याग भी दो प्रकार के होते हैं, एक है हद का त्याग और दूसरा है बेहद का त्याग। साधु, संत, ऋषि, मुनि आदि वे सब हद के त्यागी है, अर्थात वे देह के रिश्ते, नाते, घर गृहस्थियों को स्थूल रूप से त्याग करते हैं और त्याग करके वे जंगलों में जाकर के तपस्या करते हैं। ये है हद का त्याग। दूसरा है बेहद का त्याग, अर्थात घर गृहस्थ में रहते हुए, रिश्ते, नाते, व्यवहार, कर्म में आते हुए भी मन से विकारों का त्याग करना, कुदृष्टि, कुवृत्ति, कुकर्मों का त्याग करना, ये है सूक्ष्म त्याग, बेहद का त्याग। तो ये सूक्ष्म त्याग जिसको बेहद का त्याग कहा जाता है, वास्तव में यही सच्चा सच्चा त्याग है। जब हम अपने पुराने स्वभाव संस्कारों को भी त्याग करते हैं, ये भी बेहद के त्याग में आते हैं। पुराने स्वभाव संस्कार अर्थात जो भी स्वभाव संस्कार हमने विकारों के वश होकर के, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, ईर्ष्या, घृणा के वश होकर के स्वभाव संस्कार बनाए हैं, वे सब कुछ जो है पुराने स्वभाव संस्कार कहलाते हैं। उन सब पुराने स्वभाव संस्कारों को वंश सहित त्याग करना, उसको कहा जाता है सर्वंश त्यागी। वंश माना एक एक विकार का अपना अपना एक वंश होता है। जैसे काम रूपी विकार का जो वंश है वो है कामना, इच्छा, चाहना। क्रोध का वंश है आवेश में आना, ईर्ष्या, घृणा, द्वेष आदि। तो इन सब विकारों को वंश सहित त्याग करना यही सर्वंश त्यागी है। ऐसे सर्वंश त्यागी बनने के लिए हमें क्या करना होगा?
जो हमारे आदि संस्कार स्वभाव है, उन सभी आदि स्वभाव संस्कारों के हमें स्मृति स्वरूप बनना होगा, जो हमारे निजी स्वभाव संस्कार है, और वो है ज्ञान स्वरूप, पवित्र स्वरूप, प्रेम स्वरूप, आनंद स्वरूप। इन सब के हम स्मृति स्वरूप बन कर के रहते हैं तो धीरे धीरे पुराने रावण के संस्कार हमसे छूटते जाएंगे। जब मन ने श्रेष्ठ संस्कारों को पकड़ लिया तो आपे ही पुराने स्वभाव संस्कार छूटते जाएंगे। तो यही विधि से हम सर्वंश त्यागी बन सकेंगे और विकारों के वंश सहित हम त्याग करके अच्छे बेहद के वैरागी, बेहद के त्यागी बन सकते हैं। ओम शांति।